अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दबाएं इस बेल आइकन को ताकि नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
Hello everyone, welcome to Study Tube. इस वीडियो में मैं 4 जून से 10 जून का करंट अफेयर डिस्कस करने वाला हूं। सारे MCQ होंगे, यानी कि MCQ के फॉर्म में मैंने करंट अफेयर लिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है कि किस राज्य ने जैकफ्रूट को अपना राजकीय फल घोषित किया है? तो यह है केरल। हाल ही में रिजर्व बैंक ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में कितनी फीसदी की बढ़ोतरी की है, कितने परसेंट की बढ़ोतरी की है? तो यह zero point two five percent. Repo rate क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, एक लाइन में बताता हूं मैं। आरबीआई जिस रेट से बैंकों को पैसा उधार देती है उसे कहते हैं रेपो रेट, और आरबीआई जिस रेट से बैंकों का पैसा अपने पास जमा रखती है उसे कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। ठीक है, अगला है कि 24 मई 24 मई 2018 को एक मिकेनू मिकेनू नाम का साइक्लोन आया था। ये आया था यमन के स्कोटा आइलैंड में। वहां कुछ भारतीय फंस गए थे। तब उन सभी भारतीयों को बाहर निकालने के लिए भारतीय नौसेना ने एक ऑपरेशन चलाया और उस ऑपरेशन में भेजा गया आईएनएस सुनियान को। ठीक है, आईएनएस सुनियान को, इंडियन नेवल शिप सुनियान को, और सारे भारतीयों को वापस निकाला गया। तो आपको बताना है उस ऑपरेशन का नाम जिसके तहत ये आ, उन सभी भारतीयों को बाहर निकाला गया था। तो उन, उसका नाम है ऑपरेशन निस्तार। अगला है कि प्लास्टिक बैग का सबसे बड़ा उपभोक्ता वर्ल्ड में कौन सा देश है? ये है थाईलैंड। विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की थीम है। तो विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की थीम है प्लास्टिक प्रदूषण को मात दो, यानी कि बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। कौन सा देश विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की वैश्विक मेजबानी कर रहा है? तो ये कर रहा है भारत। अगला है, आपको उस योजना का नाम बताना है जिस योजना के तहत, जिस योजना के अंतर्गत कोई भी धार्मिक संस्था अगर लंगर कराता है, ठीक है, लंगर के लिए कोई भी धार्मिक संस्था जो वस्तुएं खरीदती है तो उस पर क्या है कि सेंट्रल जीएसटी और आईजीएसटी, ठीक है, ये दो जीएसटी अगर उस पर लगाया जाता है, यानी उस पर तो लगेगा ही, अगर वस्तुएं खरीदी गई है लंगर के लिए तो उस पर तो लगेगा ही। तो यहाँ से जो सेंटर को रेवेन्यू प्राप्त होगा और यहाँ से आईजी सीजीएसटी से तो सेंटर को रेवेन्यू प्राप्त होता है और आईजीएसटी में स्टेट को भी और सेंटर को भी, तो स्टेट को नहीं लेकिन सेंटर को जो रेवेन्यू प्राप्त होगा इन दोनों जगहों से जो भी रेवेन्यू प्राप्त होगा उसे वापस लौटा दिया जाएगा लंगर कराने वाली संस्थान को। तो ये किस योजना के तहत है? ये है सेवा भोज योजना। अगला है, ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला एशिया का सबसे पहला समुद्र तट यानी बीच कौन है? तो यह है अपने इंडिया का, एशिया का सबसे पहला ऐसा बीच है इंडिया का जिसे ब्लू फ्लैग्स प्रमाण पत्र मिला है। और ये किसे मिला है? चंद्रभाग समुद्र तट को, जो कि उड़ीसा में है।
किसके द्वारा दिया जाता है? ये F E E, foundation for environmental education, full form होता है फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन। अगला है, किस राज्य सरकार ने जनवरी 2019 से नॉन बायोडिग्रेडेबल बैग सहित प्लास्टिक वस्तु के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो ये की है तमिलनाडु की सरकार ने। नॉन बायोडिग्रेडेबल मतलब अगर कोई भी वस्तु आप फेंक देते हैं और वो कभी गलता नहीं है, कभी भी नहीं गलता है, यानी कि वो आ, गल करके मिट्टी में नहीं मिलेगा, वो वैसे ही पड़ा रहेगा, तो उसे ही कहा जाता है नॉन बायोडिग्रेडेबल और ये हमारे वातावरण के लिए हानिकारक होता है। अगला है कि भारतीय मूल के टॉमी थॉमस को किस देश के नए अटॉर्नी जनरल के लिए नियुक्त किया गया है? तो यह है टॉमी थॉमस अटॉर्नी जनरल के पोस्ट पर नियुक्त किया गया है मलेशिया के। जब से मलेशिया देश बना है तब से पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई गैर मुस्लिम व्यक्ति को अटॉर्नी जनरल के पोस्ट पर नियुक्त किया गया है। प्रथम विश्व साइकिल दिवस मनाया गया, तो ये 2018 में मनाया गया और 3 जून को मनाया गया। ये प्रथम विश्व साइकिल दिवस है। अगला है, तेलंगाना दिवस हर साल कब मनाया जाता है? 2 जून 2014 को तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना था, तो ऑफकोर्स 2 जून को तेलंगाना दिवस मनाया जाता है। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा सरकारी कार्यालयों में एक बार प्रयोग होने वाली पानी की प्लास्टिक बोतलें, एक बार प्रयोग होने वाले यानी कि पानी की बोतल जब हम खरीदते हैं तो क्या करते हैं, पीते हैं और फेंक देते हैं, यानी कि सिंगल यूज प्लास्टिक है, एक बार यूज करने के बाद हम दोबारा यूज नहीं करते हैं। तो इस प्रकार की बोतलें सरकारी कार्यालयों में यूज नहीं किया जाएगा, उस पर बैन लगा दिया जाएगा, उस पर बैन लगा दिया गया है। तो ये आ, किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया है? तो यह है हरियाणा। अगला है, विश्व बैंक के अनुसार वित्तीय वर्ष 2018-19 में भारत की जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि कितना दर रहने का अनुमान है? तो यह है 7.3%। अगर 2019 से 2020 रहे तो आपको आंसर देना है 7.5%। ग्रीन फ्यूचर डिपॉजिट योजना शुरू की है, तो ये किस बैंक ने शुरू की है? ये शुरू की है यस बैंक ने। ये एक डिपॉजिट स्कीम है और इस डिपॉजिट स्कीम में होगा क्या कि मान लीजिए कोई भी सीनियर सिटीजन यानी कि जिनका उम्र 60 वर्ष से ज़्यादा है, वो इस बैंक में 18 महीने 8 दिन या फिर 18 महीने 18 दिन के लिए अगर पैसा इन्वेस्ट करते हैं, पैसा डिपॉजिट करते हैं, तो उन्हें 8% का ब्याज प्राप्त होगा अगर वो सीनियर सिटीजन है तो। अगर वो सीनियर सिटीजन नहीं है तो 7.5% का ब्याज प्राप्त होगा इस डिपॉजिट योजना, इस ग्रीन फ्यूचर डिपॉजिट योजना के अंतर्गत। भारत ने 2003 में मातृ मृत्यु दर यानी कि मैटरनल मोर्टेलिटी रेट में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है? तो ये दर्ज की है 22%। ये एमएमआर होता क्या है? देखिए, हर साल एक साल की बात कर रहे हैं, ये एक साल में ही कैलकुलेट किया जाता है। अगर एक लाख, एक लाख अगर बच्चे का जन्म होता है और इन बच्चों को जन्म देने के दौरान किसी महिला की डेथ हो जाती है, यानी कि वो प्रेग्नेंट है और उनकी डेथ हो जाती है, या फिर बच्चे को जन्म देने के बाद उसके उसके अगले बयालीस दिन के अंदर उनकी डेथ हो जाती है, तो उसे काउंट किया जाता है एमएमआर में, ठीक है। और एक बात और, ये जो डेथ है वो एक्सीडेंटल डेथ नहीं होनी चाहिए। जैसे कि अगर आप कहीं जा रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए आप कहीं सफ़र कर रहे हैं, वहाँ आपकी एक्सीडेंट होती है, आप डेथ कर जाते हैं, ठीक है, या तो इस प्रकार का डेथ जो है एमएमआर में काउंट नहीं होगा, यानी एक्सीडेंटल डेथ नहीं होनी चाहिए। तो ये एक साल पे काउंट किया जाता है और एक लाख पे काउंट किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है कि एक लाख पे काउंट किया जाता है। भारत में कम होते भूजल भंडार की चिंताओं को दूर करने के लिए किस योजना के तहत सरकार ने विश्व बैंक के साथ हाथ मिलाया है? तो यह है अटल भूजल योजना। उसके बाद अटल पेंशन योजना, आयुष्मान भारत, ये आप देख लीजिए कि आयुष्मान भारत योजना है जिसे नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत होता क्या है जो कि जो गरीब फैमिली है उसे पाँच लाख तक का इंश्योरेंस कवरेज दिया जाता है, ठीक है। अटल पेंशन योजना, इसके अंतर्गत जो सीनियर सिटीजन है, यानी जिनका उम्र साठ वर्ष से ज़्यादा हो चुका है, उन्हें पेंशन दिया जाता है मिनिमम एक हज़ार का और मैक्सिमम पाँच हज़ार तक का, ताकि वो बूढ़े हो चुके हैं तो अपने महीने का खर्च यहाँ से वो प्राप्त कर सकें। अगला है अटल भूजल योजना, जो ग्राउंड वाटर में जो कमी हो रही है, ठीक है, उसे मैनेज करने के लिए, उसके चिंताओं से मुक्त होने के लिए इस योजना के तहत वर्ल्ड बैंक के साथ हाथ मिलाया और 6000 करोड़ इस स्कीम में टोटल खर्च है और ये कौन देगा? World bank. अगला है ग्लोबल पीस इंडेक्स 2018 के अनुसार भारत में वैश्विक शांति के स्तर में पिछले साल की तुलना में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो यह है 0.27। और इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग सबसे मोस्ट पीसफुल कंट्री, जो सबसे शांतिपूर्ण देश है, वो है आइसलैंड। लीस्ट पीसफुल कंट्री है वो है सीरिया। सबसे अशांति इस देश में है, सबसे शांति देश ये है। निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी को फोर्ब्स के world's highest paid athlete athletes 2018 की सूची में 83rd रैंक प्राप्त हुई है? फोर्ब्स एक मैगजीन है, अमेरिकन मैगजीन है, तो यह है विराट कोहली। हाल ही में किस देश ने महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस देने की मंजूरी दी है? तो यह है सऊदी अरब। अब तक सऊदी अरब में महिलाएं ड्राइविंग नहीं कर सकती थी, लेकिन अब उन्हें ड्राइविंग लाइसेंस दिया जाएगा और वो ड्राइविंग भी कर सकेगी। किसानों को उत्तम तकनीक और आय बढ़ाने के बारे में सहायता और सलाह प्रदान करने के लिए किस अभियान की शुरुआत की है? तो यह है कृषि कल्याण अभियान। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर बनाया गया है? तो यह है महेश कुमार जैन। आप कमेंट करके बताएं कि रिजर्व बैंक के अभी प्रेजेंट में गवर्नर कौन है, प्लीज बताइए जरूर कमेंट करके। पर्यावरण दिवस पर जारी की गई पर्यावरण प्रदूषण सूचकांक की रेटिंग में भारत के कौन सा स्थान मिला है? तो यह 177। ये बॉटम फाइव में इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, ये सब बॉटम फाइव में ये सारी कंट्रीज आती है, ठीक है। उसके बाद टॉप फाइव में जैसे कि डेनमार्क हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, ये सारी कंट्रीज आती है। ई कचरे की समस्या पर लगाम हेतु किस सरकार ने लोगों से पुराने फोन, कंप्यूटर, राउटर और अन्य बेकार इलेक्ट्रॉनिक उपकरण खरीदने की योजना शुरू की है? ई कचरा मीन्स आप लैपटॉप यूज करते हैं, आप मोबाइल यूज करते हैं, लैपटॉप का कीबोर्ड खराब हो गया या फिर लैपटॉप ही खराब हो गया, मोबाइल खराब हो गया, तो ये सारा क्या इलेक्ट्रॉनिक सामान है। जब ये खराब हो जाता है तो हम उसे फेंक देते हैं, तो आखिर वो एक कचरा ही हो गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक है तो ई कचरा है तो ई कचरा, ठीक है। तो उसी को इसी को कहा जाता है ई कचरा। तो ये डिसीजन लिया है राजस्थान सरकार ने। आरबीआई ने हाल ही में आईडीएफसी बैंक को किस बैंक के साथ मर्ज कर दिया है, विलय की मंजूरी दे दी है? तो यह है कैपिटल फर्स्ट बैंक। बीसीसीआई ने किस भारतीय खिलाड़ी को दो सीजन 2016-17 और 2017-18 में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए बेस्ट इंटरनेशनल क्रिकेटर चुना है? तो ये चुना है विराट कोहली को। संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण 13 यानी कि सूर्य किरण का तेरहवां एडिशन हाल ही में किन दो देशों के बीच शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ फ्रांस सॉरी भारत और नेपाल के बीच। और ये कहाँ हो रहा है? पिटगोरा, जो कि उत्तराखंड में है। इसमें लगभग 300 सोल्जर्स, इंडिया पाकिस्तान के लगभग 300 सोल्जर्स इसमें एक्सरसाइज कर रहे हैं। और इस साल अगर इंडिया में हो रहा है ये एक्सरसाइज तो नेक्स्ट टाइम जब होगा तो वो नेपाल में होगा, यानी कि अल्टरनेट चलता है, एक बार इंडिया में एक बार नेपाल में। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद निम्न में से किस देश को एक दिवसीय टीम का दर्जा दिया है? तो ये दिया है स्कॉटलैंड को। इसके साथ नेपाल को भी दिया है, नीदरलैंड को भी दिया है, यूएई को भी दिया है। देश का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा, तो ये मानी मणिपुर। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 2000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बने। ध्यान रहे, पहले भारतीय हैं, पहले महिला भारतीय नहीं है, ठीक है, यानी कि men's category and females category दोनों को मिलाकर है। तो ये है मिताली राज, सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टी ट्वेंटी में 2000 रन बनाने वाली है। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बिजनेस फर्स्ट पोर्टल की शुरुआत की गई? तो ये पंजाब सरकार द्वारा। भारत शंघाई सहयोग संगठन का पूर्ण सदस्य कब बना? तो ये जून 2017 में। और इंडिया और पाकिस्तान दोनों साथ साथ ही पूर्ण सदस्य बना 2017 में। ये है शंघाई शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, और ये इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में। बीजिंग कहाँ है? चाइना, चाइना की राजधानी बीजिंग। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी आईफा 2018 के 19वें संस्करण में IIFA life time achievement award किन्हें सम्मानित किया जाएगा? ये अनुपम खेर को सम्मानित किया जाएगा। हाल ही में जारी नवीनतम वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार भारत के कुल क्षेत्र का, यानी कि भारत के पास जितना भी एरिया है उसके कितने प्रतिशत भाग पर वन है? तो यह है 21.34%। क्वीन पाइनएप्पल किस राज्य का राजकीय फल घोषित किया गया है? क्वीन पाइनएप्पल, तो ये त्रिपुरा। और जैक फ्रूट किसका था? केरल का।
निम्नलिखित में से कौन सा देश 7 जून से शुरू हुई मालाबार नौसेना अभ्यास का भागीदारी नहीं है? तो भारत है, अमेरिका भी है, जापान भी है, यमन नहीं है, हमारा आंसर यमन है। अभी मालाबार एक्सरसाइज शुरू है और ये कहाँ? गुआम, ठीक है, फिलीपाइंस सी में, फिलीपाइन सी में गुआम कोस्ट पे ये एक्सरसाइज हो रही है। भारत ने किस देश के साथ ब्रह्मपुत्र नदी और चावल निर्यात के एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो ये है चीन के साथ। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के दौरान, यानी कि कल जो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में mister prime mister prime minister जो पार्टिसिपेट करने गए थे, उसी में ये समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एससीओ शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए चीन गए, तो एससीओ का फुल फॉर्म बताना है आपको, ये है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। हाल ही में गीतकार नारायण प्रसाद सिंह का निधन हो गया, वो किस राज्य से थे? तो वे थे उड़ीसा से। अगला है कि किस महिला क्रिकेट टीम ने एक दिवसीय क्रिकेट इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बनाया है? तो ये न्यूजीलैंड। और किसके अगेंस्ट, किसके खिलाफ बनाया है? तो ये आयरलैंड के, 490 रन बनाया गया था। हाल ही में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी का नाम बीसीसीआई के द्वारा सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर पुरस्कार के लिए नहीं चुना गया? देखिए, स्मृति मंधाना का नाम चुना गया, हरमनप्रीत कौर भी है, विराट कोहली भी है, एम एस धोनी नहीं है। अगला है, हाल ही में किस देश के महिला क्रिकेट टीम ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम को फाइनल में हराकर Asia T twenty cup trophy अपने नाम कर लिया? तो यह है बांग्लादेश। बांग्लादेश भारतीय महिला क्रिकेट को टीम, भारतीय महिला क्रिकेट टीम को हरा दिया 3 विकेटों से और इस ट्रॉफी को अपने नाम कर लिया और ये पहली बार अपने नाम की है इस ट्रॉफी को। आपने धारा 144 का नाम तो सुना ही होगा। जब भी आपके एरिया में कहीं दंगा फसाद हो जाता है तो वहाँ धारा 144 लगा दी जाती है जिला अधिकारी के मंजूरी से। तो आपको बताना है कि जिस क्षेत्र में धारा लगाई जाती है, धारा 144 लगाई जाती है, उस क्षेत्र में कितने लोग एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते? 4 या उससे ज़्यादा, 5 या उससे ज़्यादा, 3 या उससे ज़्यादा, 2 या उससे ज़्यादा। हमारा आंसर है 5 या उससे ज़्यादा, यानी 5 लोग या फिर 5 से ज़्यादा लोग एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते उस क्षेत्र में जहां धारा 144 लगाई जाती है। इसके साथ एक वर्ड और है जो आप अक्सर सुनते होंगे, कर्फ्यू। कर्फ्यू में एक भी बंदा घर से बाहर नहीं निकल सकता, अगर निकलना है तो प्रशासन से परमिशन लेनी पड़ती है। तो ये और ज़्यादा स्ट्रिक्ट है धारा 144 से। निम्नलिखित में से किस देश में सबसे पहले निपा वायरस का पता चला था? तो ये है मलेशिया। केरल के अंदर 17 लोग मारे गए थे इस निपा वायरस के इन्फेक्शन से और ये सबसे पहले पता लगा था मलेशिया में। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा रायतू बंधु स्कीम शुरू की गई है और इसमें होगा क्या कि किसानों को 5 लाख तक का जीवन बीमा का लाभ प्राप्त होगा। तो ये किस सरकार ने शुरू की है इस स्कीम को? ये है तेलंगाना की सरकार। बिजली से बचने के लिए हम अपने देश में 10 लाख खजूर के नए पेड़ लगाएंगे, किस देश, किस देश ने ये घोषणा की है? तो ये घोषणा की है बांग्लादेश।
अब खजूर के पेड़ ही क्यों? क्योंकि खजूर के पेड़ काफ़ी लंबे होते हैं और इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर होता है as compare to other tree. तो इसीलिए अगर बिजली इस पर गिरेगी तो डायरेक्ट अर्थ को चली जाएगी। इससे होगा क्या कि आसपास के लोग जो होंगे जहां बिजली गिरेगी वो बच जाएंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूजी पाठ्यक्रम में से सेमेस्टर सिस्टम को समाप्त कर दिया है? तो ये क्या है? हिमाचल प्रदेश की सरकार ने। समग्र शिक्षा योजना भारत के किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, HRD, human resource and development minister का नाम आप बताएं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। हाल ही में किस राज्य ने बिजली छूट योजना की घोषणा की है? तो बिजली छूट कर दी जाएगी, माफ कर दी जाएगी जो पुअर फैमिली होंगे। तो ये किस राज्य में ऐसा घोषणा किया गया है? तो ये घोषणा किया गया है मध्य प्रदेश में। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है, टोटल 50 MCQ ही था। जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं, यह है उमर उल रजाज। अभी वहां के किंग है अब्दुल्ला और इससे पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे उनका नाम था हनी मुल्की। जॉर्डन कंट्री कैपिटल क्या है? अमान, और करेंसी क्या है? दिनार। तो वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है। कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें अगर आपने ट्राई किया है तो। कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कितने क्वेश्चन गलत किए हैं, ये आपकी स्कोर होगी, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है और नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन नहीं किया है तो इस घंटे के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारे नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। Thank you so much.